स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से मेरी नई रेसिपी में और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मूंगफली के दाने की barfi. बनाना बहुत ही आसानी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं और यदि आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों barfi बनाना शुरू करते हैं। मूंगफली की barfi बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस चालू करके कढ़ाई रख देते हैं और इसमें हम डाल देते हैं एक कटोरी मूंगफली के दाने। और अब हम गैस की आंच को मीडियम कर देते हैं और मीडियम आंच पर हम इसे लगातार चलाते हुए इसका कच्चापन खत्म होने तक भून लेते हैं। ध्यान रहे कि मूंगफली के दाने जले नहीं, बस हमें इसे इस तरीके से चलाते हुए ही सेकना है ताकि मूंगफली के दाने का कच्चापन खत्म हो जाए और जो इसमें मॉइस्चर होता है वो भी खत्म हो जाए। अगर मूंगफली के दाने अच्छे से सेके हुए होंगे तो इसका छिलका भी बहुत ही अच्छे से उतर जाएगा। तो इसे यहाँ पर सेकते हुए छः से सात मिनट हो चुके हैं और अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इसका छिलका भी उतरने लगा है। और जब हम मूंगफली के दाने को इस तरीके से रगड़ करके देख रहे हैं तो ये बहुत ही आसानी से छिल रहे हैं। तो बस अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे हम ठंडा करने के लिए एक थाली में निकाल लेते हैं। और अब हम इसे कुछ देर के लिए ऐसा ही छोड़ देते हैं। जब मूंगफली के दाने यहाँ पर थोड़े ठंडे हो जाएंगे तो हम इसे हाथ से इस तरीके से मसल करके इसका ये जो छिलका है इस छिलके को हटा देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको मसलते हुए इस तरीके से इसका सारा छिलका हटा दिया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसका हमें पाउडर बनाना है तो हमें इसको बिल्कुल बारीक पीस करके तैयार करना है। तो इसको पीसते समय मिक्सर को हमें एक साथ नहीं चलाना है, कुछ देर के लिए चलाना है और फिर बंद करना है। इस तरह से करके इसका हमें बारीक पाउडर बना करके तैयार करना है। तो मैंने यहाँ पर इसको बारीक पीस लिया है। अब हम barfi बनाना शुरू करते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें हम एक कटोरी चीनी डाल देते हैं। एक ही कटोरी मूंगफली के दाने लिए थे और एक ही कटोरी हम इसमें चीनी डालेंगे। साथ ही में आधा कटोरी पानी डाल देते हैं। इसे हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब हम यहाँ पर चाशनी में अच्छा सा उबाल आने देते हैं। तो यहाँ पर चाशनी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे। इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो यहाँ पर मैंने इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लिया है। अब आप देख पा रहे हैं चाशनी यहाँ पर गाढ़ी होती नजर आ रही है। तो अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी चाशनी को उंगली और अंगूठे के बीच में लेकर के इस तरीके से देख रहे हैं तो इसमें एक तार बन रहा है। तो बस इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। अब हमने यहाँ पर जो मूंगफली का पाउडर बनाया है इस पाउडर को हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस की आंच को बिल्कुल धीमा रखा हुआ है इस समय पर।
तो यहाँ पर हम इसे जैसे जैसे मिक्स करेंगे, ये मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा होता जाएगा। तो इसे हमें चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है, नहीं तो इसमें गांठें पड़ सकती है। बस इसे हमें इस तरीके से चलाते रहना है। और अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से ये बर्फ़ी बिल्कुल मावे जैसा टेस्ट देती है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर डाला है एक चौथाई कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट और सभी को यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और यदि आप बर्फ़ी में इलायची खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे भी अच्छे से मिला लिया है। और अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच घी। घी डालने से बर्फ़ी के ऊपर शाइनिंग बहुत ही अच्छी सी आ जाती है। और यदि आप इसमें घी डालना पसंद नहीं करते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो अब हमें इस मिश्रण को तब तक के पकाना है जब तक कि मिश्रण पूरी तरीके से कढ़ाई नहीं छोड़ने लग जाता है और ये डो की तरह नहीं दिखने लग जाता है, तब तक के इसे हमें धीमी आंच पर इस तरीके से चलाते हुए पकाना है। और कुछ ही देर में ये मिश्रण यहाँ पर कढ़ाई छोड़ने लग गया है। ये देखिए बिल्कुल डो की तरह दिखाई दे रहा है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको जमाने के लिए हम यहाँ पर एक थाली या ट्रे में घी लगा करके इसको चिकना कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पर इसमें लगा देते हैं एक बटर पेपर। आप बिना बटर पेपर के भी इस बर्फ़ी को जमा सकते हैं। और अब हम बटर पेपर में भी थोड़ा सा घी लगा देते हैं ताकि बर्फ़ी निकालने में हमें आसानी हो। और अब हमने यहाँ पर जो बर्फ़ी का मिश्रण तैयार किया है, इसको हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम यहाँ पर अच्छे से सेट कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर बर्फ़ी को अच्छी तरह से सेट कर दिया है और अब हम बर्फ़ी की कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर देते हैं। और पिस्ता को हम एक बार इस तरीके से पैचुला से दबा देते हैं ताकि बर्फ़ी के ऊपर पिस्ता अच्छे से सेट हो जाए। और अब हम इसे आधे घंटे के लिए ऐसा ही रख देते हैं ताकि बर्फ़ी यहाँ पर जम करके सेट हो जाए। तो यहाँ पर हमारा आधा घंटा हो चुका है और अब आप देख सकते हैं बर्फ़ी यहाँ पर जम चुकी है। तो अब हम इसके पीस कट कर लेते हैं। बर्फ़ी के पीस आप अपनी पसंद से छोटे बड़े आपको जैसे भी पीस रखना है आप उस तरीके से इसे कट कर सकते हैं। और ये देखिए अब हमारी ये बर्फ़ी सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी बनी है। आप इसे किसी भी व्रत उपवास में भी बना करके खा सकते हैं या फिर आपका जब भी मीठा खाने का मन करे आप इसे फटाफट से बना करके खा सकते हैं। तो यदि दोस्तों आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए। मेरी ऐसी और भी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए।